हेलो एवरीवन मैं सब साक्षी फ्रॉम में सटनिंग स्टडी एकडमी आज हम लोग पढ़ने यह वाले हैं टिशूज लास नाइन का ठीक है टिशूज के पहले हम लोग जानेंगे कि सेल क्या होते हैं क्योंकि जो हमारे टिशू होता है वह बहुत सारे सेल्स से मिलके बने होत है सेल्स इस बेसिक स्ट्रक्ट्ट्रल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ ठीक है और यह देखते हैं टिशूज क्या होते हैं ट्व है ग्रूप ऑफ सेल्स दैटा रसीमलर इन श्ट्रक्ट्चर और वरक टुगेदर तो इचीव पार्टिकुलर फंक्शं इफ नोन अस टिशू तिशू क्या है सेल्सें सेल का ग्रूप है त्यांफ बहुत सारे सेल्सले मिलके एक टिशू बनाते हैं और यह pages show करते हैं ठीक है in plants and animals are made up of different types of tissue सब्刡़ उस वीडियो में मैं सिर्फ plant tissues के बारे में पढ़ाऊंगी गिनिम्र टिशू में मेरिस्टमेटिक किक्षू किसको हम लोग कहेंगे असके चिशू जिसके पास डिवाइड करने के लिए एक वहां प्रेजेंट हो सकता है रूट के अपकेस पर यांफय करें के लिए ऒढ़े हमेरी प्लांट का curита क्या होते वो परमानेनन टिश्यू हो पर्मानेन टिश्यू होो जिसे मोरा प्लांट होता है जिसमे स्ट क्यों होता है इक और डिवाडिंग तिषू और सोलोनलमां अजमेयासिंटक टिश्यू इस लोकेटेडेल आनि आड खी आपकनाम। हमारा ग्रोथ नोстकाथोए मेला जैसे देखिए सफीर में दिखाया गया है कि 특 science प्रेजंट रोता है इसलिए सब्सक्राइब करते हैं इंटर कालरी में टीशू होताएं एक टीशू होता है इंटर कैलरी और एक लेटरल में डिखाए गया है आप इख शूर्ट डोने में प्रेज्एन रेंथ रूट कभी बढ़ाता है और ऑशूर्ट का भी बढ़ाता कि देखे मैंने इक झाल चार्ट कि थू बनाए हैं कि अपिकल और स्युद में मेरे बाधे प्रेकल यह रूट और शूट के प्रेजन्ट होता है एक जीलरी बड़ प्रेजन्ट होता है पे लिप्स में जो की ब्रांच का खौँमिनलघ करते हैं जो लेटर में सुटेम और व्यूस्स फीगर को बढ़ह देता है ये चौड़ाई बढ़ः तो इसको कॉन बढ़ाता है लेटिर्ल मेरिस्टमेट्री टिशू घ्या ने इसको इसलिए हम लोग इसको secondary और लेट्र मेरिस्ट में हम लोग बोलते हैं ठीक है Intercalorie देखी क्या होता है मेरिस्ट में which occurs between the mature tissue इंट्र कैलरी क्या होता है कि एक mature tissues के बीज में मेरिस्ट में present होता है इस फिगर में बनाया गया है कि यह लिफ के नोट्स पे या बेस पे ही प्रेजेंट होता है कौन सा इंटर कैलरी मेरिस्ट में इंटर कैलरी मेरिस्ट में टिशू है और लेटरल क्या है सेकेंडरी मेरिस्ट में टिशू है क्योंकि यह अल्ली स्टेज और प्लांट में ही जेनरेट होता है देखिए पर्मानेंट दो टाइप के प्लांट टिशू होते हैं एक met infection एक परमानेंट टीशु पर मेरिश्ट मेंटिक टीश्व में कौन कौन से आते हैं एपिकल टीशु इंटरकालरी टीशु और लेतरल टीशु ठीक है एपिकल कहां प्रेजन्ट उता है रूट और शूट पे इंटर कैलरी लिप के नोट्स वैगरा पर प्रेजन्ट होते है इस टेम के अर लेटरल कहां होता है वो क्या करता है विद बढ़ा देता है ठीक्या और दूसरा देखी क्या है पर्मानेंट टिशू मेरिस्टेमेटिक ट काम क्या होता है देरे दी वाइड होके ऐस स्पेस्थिक रोल ले ले देता है और अपना डीवाइड करने की दीक को लूज घर कर देता है इसकी दाने की घरी सिंद अल्दी क्या करते हैं देव पॉंब और मैं टिस्व यही मेरी स्टमेटिक टीशू अगर वो ना बंढ जाते तो होता तुलाइब और मैं टीशू में ऑम हो जाते है ठीक है कि देखिए अ टीशू सेंग और से सिम्लर इन इस स्रुक्चर यह gwometer टिस्यू तूटस को एक सिंपल टिश्यू होते एक क्सिंटीशू ओए तुर सींपल टीशू की सब सिमलर इनिन स्ट्रक्चरों सारे ग्रटों एक समानों प्रेश हो और कम्प्लेक्स पिश्यू को पर्मानेंट टिशू having all cells similar in structure ऐसा cell जिसका structure similar हो ठीक है और function भी उसको हम लोग बोलते हैं simple tissue simple permanent tissue complex permanent tissue क्या है the permanent tissue having many different types of cells and different functions और known as complex tissue आईए देखते हैं simple tissue कितने parts में divided complex tissue कितने parts में divided simple permanent tissue three parts में divided परेंकाइमा कॉलेंकाइमा स्क्लेरेंकाइमा मैं एक एक करके तीनों के बारें बताती हूं देखिए पहले परेंकाइमा कैसा होता है एक ऐसा structure होता है ठीक है इसमें वेक्यूज क्लोरोप्लास्ट यह परेंकाइमा का function देखते हैं क्या क्या है कि देखिए कि एक एक परेंकाइमा ओड़ी और प्लांट यह क्या करते हैं करते हैं और फूट का स्टोरेज का का मढ़ी करते हैं तो इन उच्वेटिक प्लांट जो की पानी में प्लांट्स जर्मिनेट होते हैं उन में बहुत ज्यादा प्रेजेट होता है क्या करता है प्लांट को पानी में फ्लोट करने के लिए हेल्प करता है एस ऐसा यह को प्लांट करने में हेल्प उसको लुए एरुरा काइमा कहते हैं एक और टाइप परेंड़ आ प्रेजेंट होता है उसको क्लोरेंचारि मा बोलते हैं एसा प्रेजकी फोटोसंतेसिस एक फॉट्सेंप नॉरॐ फिल प्रेजेन्ट उसे हम लोग्स क्लोरें काम करता है स्टोर फूट करता है और बहुत सारे स्टारेज करता है सीक्रीशन का काम करता है photosynthesys जाहर करता थी कि Намड़ियो हց gon मेशिकर का यह पिक है आफ कॉलंड काईमा क्या होता है तो कोटेंट थिकर होता है किसमें पेरिंट कायमा में सिर्फ प्रॉस देखियो इसमें इंटर इंटर सेलूरर स्पेशस्न वह एपThank रहते हैं अब बेच में कौह Kinstein है लेकिन चाहिमा उसको और हम लोग और तो कालांटकाइमा की लिए प्रिक्षतिकलरम के क्रीश्च preach और few जी लिए ऊता है क्विट सुन काईमा टिस्यू के वजय से होता हि और ये क्या करता है प्रॉइड्च अंदिकल स्पोस्टू यंग स्टेयम अंप यह क्रोडे से यह मेकैनिकल सपोर्ट का भी काम करता है थार टाइप का देखी क्या है इसका सेल्स क्या सेल्स यूजली डेड और विदाउट प्रोटोप्लास्ट प्लास्ट इसमें एपसेंट होता है यह क्या होते हैं देखिए इस फीगर में यह लॉंग लॉंग नैरो एस वेल एस थीगेंट डू लिगनिंग इनमें लिगनिन टाइप का एक चीज़ प्रेजेंट होता है इनका जो सेल्वाल होता है लिगनिन एक सीमेंट की तरह इनमें काम करता है जो कि मेकैनिकल सपोर्ट अच्छे से देता है प्लांस पूटी क्यों इसमें भी इन्टर्न्राइब्स नहीं प्रेजेंट होता है यह करता है प्लाण को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है और यह प्रफिया जाता है श्चाई में जाता है वह और न्ट साफ कोको नट जिससे हम लोग को का नट का जो बाहरी लेखते हैं स्कीलियरेन काईमेटिस्ट टिशू से मिलके बना होता है थίक है इसलिए वो अर्ण होता है प्रोटेक्टि ए ukया होता है वो डेडेड इन नेचर होते हैं ओक फो यह था तिनों डिफरेंश्ट किसमें फिंपल पर्माने बनाढ़ सूम Grü complex tissue क्या होते हैं 자 complex tissue में क्या क्या आते हैं xylem & 같은 complex tissue क्या होता है मैंने बताया कि जो बहुत सारे different different cells से मिलके بنे हों टीक है तो complex tissue में क्या क्या आते xylem & insect consists of the complex tissue in plants the xylem का function क्या होता है xylem Function is conducting tissue for water जितने भी water का conduction होता है mineral का 2007 प्रॉम रूट से स्टेम में जाता है मैं नीनरा क्वारा और मिनरल का ट्रांसपोर्ट करता है व॥रा्ड सीस्टेम में रूट से लिव में और फूड मेटेरियल इका जाइलम पानी ट्रांसपोर्ट करता है मिनरेल अफ स्लोम क्या करता है फूड रांसपोर्ट करता है इसलत से और बाकी सारे पार्टस अफ फूड़ां सब्सक्राइब fibers and xylem parenchyma देखिए जो ट्रेकाइट्स वेसल क्या है ट्यूबलर इन स्ट्रॉक्चर ठीक है लेकिन जो ट्रेकाइट्स का इंड होता है वो पॉइंटेड होता है अभी मैं आगे बताऊंगी देखिए इस इस एलाउड देम टू ट्रांस्पोर्ट वाटर शेया है यह कि वोन के बता है वीढशर ग्रक्स पाइलासल को करता है जो यह मैंने बताई शीलमर को ट्रांस्पोर्ट करता है तो यह कईया है ठीक है अब चल्चल में दिखांगे सेसे होता हैलागएट dispel ट्रॉक्टर टापरिंगेंट मतलब जुनका होता है वो in किवर निकला हुए होता है नुकीला होता है और वेसल क्या है वे या वेजस去 ? वेचल्फ लॉग बाइस जितने भी इंडियो इस पर्म का टेगरी के प्लांट वेसल्स सोंने वेसल्स प्रेजन्स एक कट्रेव स्टेर बताता है प्र सकंच्री में कों सब्सक्राइब और होता रिग्षा में और हमेसा कंडक्शन आफ वाटर मैं घर करता है उजह फाइबस साफाइबस in व क्या को सपोर्ट करता है किस फंक्शन के लगव कि ऑशन ख टंजबा ऄट होता है किर नो result is मेंड प Óफ एलिमेंट जालम भी में रहां बना था और पहला सिर्म ट्यूब से यह भी लॉंग होता है इनका जो लास्ट वाला होता है इनके में सीव होता है तु फॉर्म दशी प्लेट्स ठीक है और इस्पेसिलाइज परिंट कामेटर सेल्स जो कमपैनियन सेल्स है वो सीव ट्यूब से ही अटाच्ट रहता है इसे पिट के द्वारा कमपैनियन सेल्स का काम क्या रहता है वो प्रेशर ग्रेडियंट मेंटेन करता है सीव ट्यूब के अंदर देखे दशी फ्लोएम परेंकाइमा द्यूब क搞ता है और बहुत सारे अधर सब्स्टेंश जैसे की ब्रेशिं हो गया या यह उसी लेज़ हो गया तीक है अफ्लोेंफ फाइब अफ इसलो हमारा फ्लो में दिखाया गया है यह क्या है कि यह हमारा फ्लोम है देखीए जीड प्लेट से प्यांट एक से दिशीड यह सीड ट्यूब से ही साइटोप्लाज्म है कि इस एफ्वोयई सकते हैं फ्लोएंप फाइवर्स का क्या फ़ंचन होता है प्लाटैसक्टी आफिक्स पॉइन फ्लैक हीम्प फ्वाहिड concludes को उन्री यूजसिता है मैं एनिमल टिशु के बारे में नेक्स्ट वीडियो में